श्रीमद् भगवद गीता भावार्थ सहित अध्याय 3 कर्मयोग श्लोक 1 अध्याय 3 कर्मयोग श्लोक ज्ञानयोग और कर्मयोग के अनुसार अनासक्त भाव से नियत कर्म करने की श्रेष्ठता का निरूपण। अर्जुन उवाच ज्यायसी चेत्कर्मणस्ते मता बुद्धिर्जनार्दन तत्की कर्मणि घोरे मा नियोजसी केशव। भावार्थ अर्जुन बोले, हे जनार्दन, यदि आपको कर्म की अपेक्षा ज्ञान श्रेष्ठ मान्य है तो फिर हैं केशव, मुझे भयंकर कर्म में क्यों लगाते हैं। श्लोक 2 अध्याय 3 कर्मयोग श्लोक व्यामिश्रेणेव वाक्येन बुद्धि मोहयसीव में तदैकम वद निश्चित्य येन श्रेयोमाप्नुयाम। भावार्थ आप मिले हुए से वचनों से मेरी बुद्धि को मानो मोहित कर रहे हैं, इसलिए उस एक बात को निश्चित करके कहिए जिससे मैं कल्याण को प्राप्त हो जाऊं। श्लोक 3 अध्याय 3 कर्मयोग श्लोक श्री भगवानुवाच लोकेस्मिन् द्विविधा निष्ठा पुरा प्रोक्ता मयांद ज्ञानयोगेन सांख्याना कर्मयोगेन योगीनाम। श्री भगवान बोले, हे निष्पाप, इस लोक में दो प्रकार की निष्ठा साधन की परिपक्व अवस्था अर्थात पराकाष्ठा का नाम निष्ठा है, मेरे द्वारा पहले कही गई है। उनमें से सांख्य योगियों की निष्ठा तो ज्ञान योग से माया से उत्पन्न हुए संपूर्ण गुण ही गुणों में बरतते हैं, ऐसे समझकर तथा मन, इंद्रिय और शरीर द्वारा होने वाली संपूर्ण क्रियाओं में कर्तापन के अभिमान से रहित होकर सर्वव्यापी सच्चिदानंद घन परमात्मा में एक ही भाव से स्थित रहने का नाम ज्ञान योग है। इसी को संन्यास, सांख्य योग आदि नामों से कहा गया है। और योगियों की निष्ठा कर्मयोग से फल और आसक्ति को त्याग कर भगवदाज्ञानुसार केवल भगवदर्थ समत्व बुद्धि से कर्म करने का नाम निष्काम कर्मयोग है। इसी को समत्वयोग, बुद्धियोग, कर्मयोग, तदर्थ कर्म, मदर्थ कर्म, मत कर्म आदि नामों से कहा गया है। होती है। श्लोक 4 अध्याय 3 कर्मयोग श्लोक न कर्मणामनारंभाय नैष्कर्म्यं पुरुषोऽश्नुते न च संन्यासनादेव सिद्धि समधिगच्छति। भावार्थ मनुष्य न तो कर्मों का आरंभ किए बिना निष्कर्मता जिस अवस्था को प्राप्त हुए पुरुष के कर्म अकर्म हो जाते हैं अर्थात फल उत्पन्न नहीं कर सकते, उस अवस्था का नाम निष्कर्मता है को यानी योगनिष्ठा को प्राप्त होता है और न कर्मों के केवल त्याग मात्र से सिद्धि यानी सांख्यनिष्ठा को ही प्राप्त होता है। श्लोक 5 अध्याय 3 कर्मयोग श्लोक न हि कश्चित् क्षणमपि जातु तिष्ठत्यकर्मकृत् कार्यते ह्यवशः कर्म सर्वः प्रकृतिजैर्गुणैः। भावार्थ निःसंदेह कोई भी मनुष्य किसी भी काल में क्षण मात्र भी बिना कर्म किए नहीं रहता, क्योंकि सारा मनुष्य समुदाय प्रकृति जनित गुणों द्वारा परवश हुआ कर्म करने के लिए बाध्य किया जाता है। श्लोक छह अध्याय तीन। कर्मयोग श्लोक कर्मेन्द्रियाणि संयम्य य आस्ते मनसा स्मरन् इंद्रियार्थान् विमुआत्मा मिथ्याचारः स उच्यते। भावार्थ जो मूढ़ बुद्धि मनुष्य समस्त इंद्रियों को हठपूर्वक ऊपर से रोककर मन से उन इंद्रियों के विषयों का चिंतन करता रहता है, वो मिथ्याचारी अर्थात दंभी कहा जाता है। श्लोक सात अध्याय तीन। कर्मयोग श्लोक यस्त्विन्द्रियाणि मनसा नियम्यार्भतेऽर्जुन कर्मेन्द्रियैः कर्मयोगं सिक्तः स विशिष्यते। भावार्थ किंतु हे अर्जुन, जो पुरुष मन से इंद्रियों को वश में करके अनासक्त हुआ समस्त इंद्रियों द्वारा कर्मयोग का आचरण करता है, वही श्रेष्ठ है। श्लोक आठ अध्याय तीन। कर्मयोग श्लोक नियत कुरु कर्म त्वं कर्म ज्यायो ह्यकर्मणः शरीरयात्रापि च ते न प्रसिद्धय इदकर्मणः। भावार्थ तू शास्त्र विहित कर्तव्य कर्म कर, क्योंकि कर्म न करने की अपेक्षा कर्म करना श्रेष्ठ है तथा कर्म न करने से तेरा शरीर निर्वाह भी नहीं सिद्ध होगा। श्लोक नौ अध्याय तीन। कर्मयोग श्लोक यज्ञादि कर्मों की आवश्यकता का निरूपण। यज्ञार्थात् कर्मणोऽन्यत्र लोकोऽयं कर्मबन्धनः तदर्थ कर्म कौन्तेय मुक्तसंगः समाचार। भावार्थ यज्ञ के निमित्त किए जाने वाले कर्मों से अतिरिक्त दूसरे कर्मों में लगा हुआ ही यह मनुष्य समुदाय कर्मों से बंधता है। इसलिए हे अर्जुन, तू आसक्ति से रहित होकर उस यज्ञ के निमित्त ही भली भांति कर्तव्य कर्म कर। श्लोक दस अध्याय तीन। कर्मयोग श्लोक सहयज्ञाः प्रजाः सृष्टा पुरोवाच प्रजापतिः अनन प्रसविष्यध्वमेष्वोस्त्विष्ट कामधुक। भावार्थ प्रजापति ब्रह्मा ने कल्प के आदि में यज्ञ सहित प्रजाओं को रचकर उनसे कहा कि तुम लोग इस यज्ञ द्वारा वृद्धि को प्राप्त हो और यह यज्ञ तुम लोगों को इच्छित भोग प्रदान करने वाला हो। श्लोक ग्यारह अध्याय तीन। कर्मयोग श्लोक देवान भावतानन्ते देवा भावयन्तु वह परस्पर भाव्यन्तः श्रेयः परम वाप्स्यथ। भावार्थ तुम लोग इस यज्ञ द्वारा देवताओं को उन्नत करो और वे देवता तुम लोगों को उन्नत करें। इस प्रकार निस्वार्थ भाव से एक दूसरे को उन्नत करते हुए तुम लोग परम कल्याण को प्राप्त हो जाओगे। श्लोक बारह अध्याय तीन। कर्मयोग श्लोक इष्टान भोगान ही वो देवा दास्यन्ते यज्ञ भाविता तैर्दतान प्रदायभ्यो यो भुक्तेस्तेन एव सह। भावार्थ यज्ञ द्वारा बढ़ाए हुए देवता तुम लोगों को बिना मांगे ही इच्छित भोग निश्चय ही देते रहेंगे। इस प्रकार उन देवताओं द्वारा दिए हुए भोगों को जो पुरुष उनको बिना दिए स्वयं भोगता है, वो चोर ही है। श्लोक तेरह अध्याय तीन। कर्मयोग श्लोक यज्ञ शिष्टाशिनः सन्तो मुच्यन्ते सर्वकल्बिषयाः भुञ्जते ते त्वघन पापा ये पचन्त्यात्मकारणात्। भावार्थ यज्ञ से बचे हुए अन्न को खाने वाले श्रेष्ठ पुरुष सब पापों से मुक्त हो जाते हैं और जो पापी लोग अपना शरीर पोषण करने के लिए ही अन्न पकाते हैं, वे तो पाप को ही खाते हैं। श्लोक चौदह पंद्रह अध्याय तीन कर्मयोग श्लोक अन्नाद् भवन्ति भूतानि पर्जन्यादन संभवः यज्ञाद् भवति पर्जन्यो यज्ञः कर्म समुद्भवः कर्म ब्रह्मोद्भवं विद्धि ब्रह्माक्षर समुद्भवं तस्मात् सर्वगत ब्रह्म नित्यं यज्ञे प्रतिष्ठितं। भावार्थ संपूर्ण प्राणी अन्न से उत्पन्न होते हैं, अन्न की उत्पत्ति वृष्टि से होती है, वृष्टि यज्ञ से होती है और यज्ञ विहित कर्मों से उत्पन्न होने वाला है। कर्म समुदाय को तू वेद से उत्पन्न और वेद को अविनाशी परमात्मा से उत्पन्न हुआ जान। इससे सीधा होता है कि सर्वव्यापी परम अक्षर परमात्मा सदा ही यज्ञ में प्रतिष्ठित है। श्लोक सोलह अध्याय तीन कर्मयोग श्लोक एवं प्रवर्तितम चक्रम नानुवर्तयति यः अघायुरीन्द्रियारामो मोघः पार्थ स जीवति। भावार्थ हे पार्थ, जो पुरुष इस लोक में इस प्रकार परंपरा से प्रचलित सृष्टि चक्र के अनुकूल नहीं बरतता अर्थात अपने कर्तव्य का पालन नहीं करता, वो इंद्रियों द्वारा भोगों में रमण करने वाला पापाय पुरुष व्यर्थ ही जीता है। श्लोक सत्रह अध्याय तीन कर्मयोग श्लोक ज्ञानवान और भगवान के लिए भी लोक संग्रहार्थ कर्मों की आवश्यकता। यस्त्वात्मरतिरेव स्यादात्मतृप्तश्च मानवः आत्मैव च संतुष्टस्तस्य कार्य न विद्यते। भावार्थ परंतु जो मनुष्य आत्मा में ही रमण करने वाला और आत्मा में ही तृप्त तथा आत्मा में ही संतुष्ट हो, उसके लिए कोई कर्तव्य नहीं है। श्लोक अठारह अध्याय तीन कर्मयोग श्लोक संजय उवाच नैव तस्य कृतेनार्थो नाकृतेनेह कश्चन न चास्य सर्वभूतेषु कश्चिदर्थव्यपाश्रयः। भावार्थ उस महापुरुष का इस विश्व में न तो कर्म करने से कोई प्रयोजन रहता है और न कर्मों के न करने से ही कोई प्रयोजन रहता है तथा संपूर्ण प्राणियों में भी इसका किंचिमात भी स्वार्थ का संबंध नहीं रहता। श्लोक उन्नीस अध्याय तीन कर्मयोग श्लोक तस्मात् सक्तः सततम कार्यं कर्म समाचर असक्तो ह्याचरन कर्म परमाप्नोति पुरुषः। भावार्थ इसलिए तू निरंतर आसक्ति से रहित होकर सदा कर्तव्य कर्म को भलीभांति करता रहे, क्योंकि आसक्ति से रहित होकर कर्म करता हुआ मनुष्य परमात्मा को प्राप्त हो जाता है। श्लोक बीस अध्याय तीन कर्मयोग श्लोक कर्मणैव हि संसिद्धिमास्थिता जनकाद्यः लोकसंग्रहमेवापि संपश्यन् कर्तुमर्हसि। भावार्थ जनकादि ज्ञानीजन भी आसक्ति रहित कर्म द्वारा ही परम सिद्धि को प्राप्त हुए थे, इसलिए तथा लोकसंग्रह को देखते हुए भी तू कर्म करने के ही योग्य है, अर्थात तुझे कर्म करना ही उचित है। श्लोक इक्कीस अध्याय तीन कर्मयोग श्लोक यद्यदाचरति श्रेष्ठस्तद्देवेतरो जनः स यत् प्रमाणं कुरुते लोकस्तदनुवर्तते। भावार्थ श्रेष्ठ पुरुष जो जो आचरण करता है, अन्य पुरुष भी वैसा वैसा ही आचरण करते हैं। वो जो कुछ प्रमाण कर देता है, समस्त मनुष्य समुदाय उसी के अनुसार बरतने लग जाता है। यहाँ क्रिया में एक वचन है, परंतु लोक शब्द समुदायवाचक होने से भाषा में बहुवचन की क्रिया लिखी गई है। श्लोक 22 अध्याय 3 कर्मयोग श्लोक न मे पार्थस्ति कर्तव्यम त्रिषु लोकेषु किंचन नान्वाप्तं वाप्तव्यम वर्त एव च कर्मणि। भावार्थ है अर्जुन, मुझे इन तीनों लोकों में न तो कुछ कर्तव्य है और न कोई भी प्राप्त करने योग्य वस्तु अप्राप्त है, तो भी मैं कर्म में ही बरतता हूँ। श्लोक 23 अध्याय 3 कर्मयोग श्लोक यदि ह्यः न वर्तेयं जातु कर्मण्यतन्द्रितः मम वर्तमानुवर्तन्ते मनुष्याः पार्थ सर्वशः। भावार्थ क्योंकि हे पार्थ, यदि कदाचित मैं सावधान होकर कर्मों में न बरतूं तो बड़ी हानि हो जाए, क्योंकि मनुष्य सब प्रकार से मेरे ही मार्ग का अनुसरण करते हैं। श्लोक 24 अध्याय 3 कर्मयोग श्लोक यदि उत्सीदेयुरिमे लोका न कुर्या कर्म चेदहं संकर्स्य च कर्ता स्यामुपहन्यामिमाः प्रजाः। भावार्थ इसलिए यदि मैं कर्म न करूं तो ये सब मनुष्य नष्ट भ्रष्ट हो जाई और मैं संकर्ता का करने वाला हूँ तथा इस समस्त प्रजा को नष्ट करने वाला बनूं। श्लोक 25 अध्याय 3 कर्मयोग श्लोक अज्ञानी और ज्ञानवान के लक्षण तथा राग द्वेष से रहित होकर कर्म करने के लिए प्रेरणा। सक्ताः कर्मण्य विद्वांसो यथा कुर्वती भारत कुर्याद्विद्वांस्थासक्तश्चिकीर्षु लोकसंग्रहम्। भावार्थ हे भारत, कर्म में आसक्त हुए अज्ञानी जन जिस प्रकार कर्म करते हैं, आसक्ति रहित विद्वान भी लोक संग्रह करना चाहता हुआ उसी प्रकार कर्म करे। श्लोक 26 अध्याय 3 कर्मयोग श्लोक न बुद्धिभेदम जनयेद्ज्ञाना कर्मसंगिनम जोषेत सर्वकर्माणि विद्वान युक्तः समाचरन। भावार्थ परमात्मा के स्वरूप में अटल स्थित हुए ज्ञानी पुरुष को चाहिए कि वो शास्त्रविहित कर्मों में आसक्ति वाले अज्ञानियों की बुद्धि में भ्रम अर्थात कर्मों में अश्रद्धा उत्पन्न न करे, किंतु स्वयं शास्त्रविहित समस्त कर्म भली भांति करता हुआ उनसे भी वैसे ही करवाए। श्लोक 27 अध्याय 3 कर्मयोग श्लोक प्रकृतेः क्रियमाणानि गुणैः कर्माणि सर्वशः अहंकार विमुआत्मा कर्ताहमिति मन्यते। भावार्थ वास्तव में संपूर्ण कर्म सब प्रकार से प्रकृति के गुणों द्वारा किए जाते हैं, तो भी जिसका अंतःकरण अहंकार से मोहित हो रहा है, ऐसा अज्ञानी मैं करता हूँ ऐसा मानता है। श्लोक 28 अध्याय 3 कर्मयोग श्लोक तत्ववेत्तु महाबाहो गुणकर्म विभागयो गुणा गुणेषु वर्तन्त इति मत्वा न सज्जते। भावार्थ परंतु हे महाबाहो, गुण विभाग और कर्म विभाग त्रिगुणात्मक माया के कार्य रूप पांच महाभूत और मन, बुद्धि, अहंकार तथा पांच ज्ञानेन्द्रियां, पांच कर्मेंद्रियां और शब्दादि पांच विषय, इन सबके समुदाय का नाम गुण विभाग है और इनकी परस्पर की चेष्टाओं का नाम कर्म विभाग है। के तत्व उपर्युक्त गुण विभाग और कर्म विभाग से आत्मा को पृथक अर्थात निर्लेप जानना ही इनका तत्व जानना है। को जानने वाला ज्ञान योगी संपूर्ण गुण ही गुणों में बरत रहे हैं, ऐसा समझकर उनमें आसक्त नहीं होता। श्लोक उनतीस अध्याय तीन। कर्मयोग श्लोक प्रकृतिर्गुणसम्मूढाः सज्जन्ते गुणकर्मसु तान् कृत्स्नविदो मंडन कृत्स्नविन् विचाल्येत। भावार्थ प्रकृति के गुणों से अत्यंत मोहित हुए मनुष्य गुणों में और कर्मों में आसक्त रहते हैं। उन पूर्णतया न समझने वाले मंदबुद्धि अज्ञानियों को पूर्णतया जानने वाला ज्ञानी विचलित न करे। श्लोक तीस अध्याय तीन। कर्मयोग श्लोक मयि सर्वाणि कर्माणि सन्न्यस्याध्यात्मचेतसा निराशीर्निर्ममो भूत्वा युध्यस्व विगत ज्वरः। भावार्थ मुझ अंतर्यामी परमात्मा में लगे हुए चित्त द्वारा संपूर्ण कर्मों को मुझ में अर्पण करके आशा रहित, ममता रहित और संताप रहित होकर युद्ध कर। श्लोक इकतीस अध्याय तीन। कर्मयोग श्लोक ये मे मतमिदं नित्यमनुतिष्ठन्ति मानवाः श्रद्धावतोऽनसूयन्तो मुच्यन्ते तेति कर्मभ्यः। भावार्थ जो कोई मनुष्य दोष दृष्टि से रहित और श्रद्धायुक्त होकर मेरे इस मत का सदा अनुसरण करते हैं, वे भी संपूर्ण कर्मों से छूट जाते हैं। श्लोक बत्तीस अध्याय तीन। कर्मयोग श्लोक ये त्वयद्भयसूयन्तो नानुतिष्ठन्ति मे मतम सर्वज्ञान विमोहस्तान् विद्धि नष्टाञ्चेतसः। भावार्थ परंतु जो मनुष्य मुझ में दोषारोपण करते हुए मेरे इस मत के अनुसार नहीं चलते हैं, उन मूर्खों को तू संपूर्ण ज्ञानों में मोहित और नष्ट हुए ही समझ। श्लोक तैंतीस अध्याय तीन। कर्मयोग श्लोक सदृशं चेष्टते स्वस्याः प्रकृतिर्ज्ञानवान्पि प्रकृतिं यान्ति भूतानि निग्रहः किं करिष्यति। भावार्थ सभी प्राणी प्रकृति को प्राप्त होते हैं अर्थात अपने स्वभाव के परवश हुए कर्म करते हैं। ज्ञानवान भी अपनी प्रकृति के अनुसार चेष्टा करता है, फिर इसमें किसी का हठ क्या करेगा। श्लोक चौंतीस अध्याय तीन। कर्मयोग श्लोक इंद्रियस्येन्द्रियस्यार्थे रागद्वेषो व्यवस्थित तयोन वशमागच्छयतो हास्य परिपंथिनो। भावार्थ इंद्रिय इंद्रिय के अर्थ में अर्थात प्रत्येक इंद्रिय के विषय में राग और द्वेष छिपे हुए स्थित हैं। मनुष्य को उन दोनों के वश में नहीं होना चाहिए क्योंकि वे दोनों ही इसके कल्याण मार्ग में विघ्न करने वाले महान शत्रु हैं। श्लोक पैंतीस अध्याय 3। कर्मयोग श्लोक श्रेयान स्वधर्मो विगुणः परधर्मात् स्वनुष्ठितात् स्वधर्मे निधन श्रेयः परधर्मो भयावह। भावार्थ अच्छी प्रकार आचरण में लाए हुए दूसरे के धर्म से गुण रहित भी अपना धर्म अति उत्तम है। अपने धर्म में तो मरना भी कल्याणकारक है और दूसरे का धर्म भय को देने वाला है। श्लोक छत्तीस अध्याय 3। कर्मयोग श्लोक काम के निरोध का विषय। अर्जुन उवाच अथ केन प्रयुक्तोऽयं पाप चरति पुरुषः अनिच्छन्नपि वार्ष्णेय बलादिव नियोजितः। भावार्थ अर्जुन बोले, हे कृष्ण, तो फिर यह मनुष्य स्वयं न चाहता हुआ भी बलात् लगाए हुए की भांति किससे प्रेरित होकर पाप का आचरण करता है। श्लोक सैंतीस अध्याय 3। कर्मयोग श्लोक श्री भगवानुवाच काम अश क्रोध अश रजोगुण समुद्भवः महाशनो महापाप्मा विद्धयेन्मे वैरिणम्। भावार्थ श्री भगवान बोले, रजोगुण से उत्पन्न हुआ ये काम ही क्रोध है। ये बहुत खाने वाला अर्थात भोगों से कभी न अघाने वाला और बड़ा पापी है। इसको ही तू इस विषय में वैरी जान। श्लोक अड़तीस अध्याय 3। कर्मयोग श्लोक धूमेनाव्रियते वह्न्यथादर्शो मलेन च यथोल्बेनावृतो गर्भस्तथा तेनेदमावृतम्। भावार्थ जिस प्रकार धुएं से अग्नि और मैल से दर्पण ढंका जाता है तथा जिस प्रकार जेर से गर्भ ढका रहता है, वैसे ही उस काम द्वारा ये ज्ञान ढंका रहता है। श्लोक उनतालीस अध्याय 3। कर्मयोग श्लोक आवृत ज्ञानमेतन ज्ञानिनो नित्यवैरिणा कामरूपेण कौन्तेय दुष्पूरिणानलेन च। भावार्थ और हे अर्जुन, इस अग्नि के समान कभी न पूर्ण होने वाले काम रूप ज्ञानियों के नित्य वैरी द्वारा मनुष्य का ज्ञान ढंका हुआ है। श्लोक चालीस अध्याय 3। कर्मयोग श्लोक इंद्रियाणि मनोबुद्धिरस्याधिष्ठानमुच्यते एतर्विमोहयत्येष ज्ञानमावृत्य देहिनम। भावार्थ इंद्रियां, मन और बुद्धि ये सब इसके वासस्थान कहे जाते हैं। ये काम इन मन, बुद्धि और इंद्रियों द्वारा ही ज्ञान को आच्छादित करके जीवात्मा को मोहित करता है। श्लोक इकतालीस अध्याय 3। कर्मयोग श्लोक तस्मात्त्वमिन्द्रियाण्यादौ नियम्य भरतर्षभ पाप्मान्न प्रजहिह्येन ज्ञान विज्ञानाशनम। भावार्थ इसलिए हे अर्जुन, तू पहले इंद्रियों को वश में करके इस ज्ञान और विज्ञान का नाश करने वाले महान पापी काम को अवश्य ही बलपूर्वक मार डाल। श्लोक बयालीस अध्याय 3। कर्मयोग श्लोक इंद्रियाणि पराण्याहुरिंद्रियेभ्यः पर मनः मनसस्तु परा बुद्धियो बुद्धेः परस्तु सह। भावार्थ इंद्रियों को स्थूल शरीर से पर यानी श्रेष्ठ, बलवान और सूक्ष्म कहते हैं। इन इंद्रियों से पर मन है, मन से भी पर बुद्धि है और जो बुद्धि से भी अत्यंत पर है वो आत्मा है। श्लोक तैतालीस। अध्याय 3 कर्मयोग श्लोक एवं बुद्धेः पर बुद्ध्वा संस्थभयात्मान्मायम्ना जहि शत्रु महाबाहो कामरूपा दुरासदम। भावार्थ इस प्रकार बुद्धि से पर अर्थात सूक्ष्म, बलवान और अत्यंत श्रेष्ठ आत्मा को जानकर और बुद्धि द्वारा मन को वश में करके हे महाबाहो, तू इस कामरूप दुर्जय शत्रु को मार डाल। श्लोक तैतालीस अध्याय 3 कर्मयोग जहि शत्रु महाबाहो कामरूपा दुरासदम। भावार्थ इस प्रकार बुद्धि से पर अर्थात सूक्ष्म, बलवान और अत्यंत श्रेष्ठ आत्मा को जानकर और बुद्धि द्वारा मन को वश में करके हे महाबाहो, तू इस कामरूप दुर्जय शत्रु को मार डाल। एक लाख चौदह हजार तीन सौ ग्यारह। ओम तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासुपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुन संवादे कर्मयोगो नाम तृतीयोऽध्यायः।